इसने केचर राजे श्राव और उनके साथियों द्वारा शहर के दो इस्थानों से रविवार को ज़हरीले सापो को पकड़ा गया है साप निकले जाने की सूचना दुर्ग आटियो कारेले के पास से राजे शराओ को मिली थी जिसके तत्कालबाद में मौके पर पहुंचे और काफी जद्दो जहत के बाद आखिरकार साप को अपने कबजे में कर उसे प्लास्टिक के बरनी में कैट कर लिया साप को पकड़े जाने के दौरान राजे शराओ को डीपीएस चौक रिसाली के समीप पेड़ पर साप के चड़े होने की जानकारी मिली इस साप को देखने बड़ी संख्या में डीपीएस चौक के पास लोगों का हुजूम उमर पड़ा था इस दोरां राजे शराव दुर्ग में थे, उन्होंने अपने मित्र को DPS चौक पहुँचने कहा, जिसके बाद वा स्वम भी DPS चौक पहुँचे और जहरीले सर्प को अपने काबू में किया, दोनों ही साप खतरनाक प्रजाती के बताई गए हैं, सापों को प्लास्टिक की ब पहुचकर इन सापों को पकड़ते हैं, अब तक शहर के अनेक स्थानों से इनके द्वारा सापों को पकड़ा जा चुका है, राजे शराव के वेस्त होने पर इनके द्वारा अपने मित्रों को सूचित किया जाता है, जो मौके पर पहुचकर साप को अपने काबू में करते यह एक नाइट में हमारे पास में फोन आया था यह साड़े नो दस बजी की बात है यह बिलाइट कलब का सेक्टर टेंग के पास का था एरिया जेंटी स्टेडियम के पास का वह अंदर मतलब रेस्कूल की है हम लोग वहां पर यह जो इस पेक्टिकल कोगरा था जो यह अपकर जो फोर्त रहा था नाग जो है कोगरा जिसको भूलते है और पबलीक जो है उसको थोड़ा सा छेट चाड कर देंगे प्लांट के पिछे जो एक पुरा खूला प्वारेश्ट तैप का पुरा जगा है वहां पर इस पर प्रबलीड प्लेस काना जाना वहां नहीं है वहां अब तक कितने सापों को पकड़ा जाते हुँ और अभी और अभी गिंती में तो उतना अभी को धियान निए कम से कम पास में पनरा लोग हैं सर और एक्टिव में अभी सर दस लोग हैं और जैसे मैं अगर आट ऑफ स्टेशन या कहीं में बाहर जाता हूं तो हमारी जो है चैनल के सुरूर हम लोग एक दूसर को कॉंटेट करके उस रेस्क्यू के लिए हम लोग कम्प्रिट करते हैं सर मेरा दो नंबर है सर 79749-37882 और एक नंबर और है 99266-32510 ग्रेंड एसीन न्यूस के लिए संजय दुबे